आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में बहुत कम बात की जाती है, Doctor Patient Relationship. आमतौर पे ये सोचा जाता है कि डॉक्टर तो जी पैसे के लिए काम करते हैं, जिस काम में ज़्यादा पैसे होते हैं वो बताते हैं। पेशेंट के बारे में डॉक्टर कम्युनिटी में ये बात होती है कि नहीं जी, पेशेंट तो किसी का लॉयल नहीं होता, आज इसके पास कल उसके पास। पर प्रैक्टिकली ऐसा बिल्कुल नहीं होता। शायद दुनिया के जो सबसे पवित्र रिश्ते हैं, शायद नहीं पक्का, उनमें से Doctor Patient Relationship एक पवित्र रिश्ता है, जिसमें डॉक्टर अपने पेशेंट का पूरा ध्यान रखता है और दिन रात उसको अपने घर जाके भी अपने पेशेंट का ध्यान रहता है। जो अगर किसी पेशेंट को कोई कॉम्प्लिकेशन आ जाती है ना, तो डॉक्टर भी आराम से नहीं बैठ पाता, ना आराम से सो पाता है। उसके ध्यान में 24 घंटे पेशेंट ही चलता रहता है। ऐसे ही जो पेशेंट है, जब वो डॉक्टर के पास आता है तो इतना फेथ करता है कि अपने आप को सरेंडर करता है, उस पर उसका ट्रस्ट लेवल इतना होता है कि मैं ठीक हो जाऊंगा यहाँ। तो हमने तो अपने 20 साल के करियर में ये देखा है कि इससे पवित्र कोई रिश्ता नहीं है। तो इसी में कुछ हम, मैं आपके साथ इंसिडेंट शेयर करता हूँ। जैसे हमारे एक पेशेंट ने फ़ोन करके कहा कि उसका फिस्टुला का ऑपरेशन हुआ था, कि मैं अपनी तरफ से हॉस्पिटल की प्रमोशन के लिए बैग बांटने चाहता हूँ। तो हमें लगा कि 2-4 बैग कोई बांट सकता है, कि वो एक्चुअली वो टेलर था और बैग्स का काम होगा उसका। पर उसने फिर हमारे जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनको कुछ पिक्चर्स भेजी हरमिंदर जी को, जिसमें उसने वो बैग्स की पिक्चर भी थी। तो उसमें काफ़ी सारे बैग थे जिसके ऊपर Rana Hospital प्रिंटेड था और वो फ्री ऑफ कॉस्ट पेशेंट्स को दे रहा था। और उसने कहा जी मैं, मेरे को लगता है यही बहुत बड़ी सेवा है कि कोई मेरी वजह से ठीक हो जाएगा। ऐसे ही एक सोलन से मिस्टर ठाकुर करके हमारे पेशेंट थे, वो अपनी गाड़ी में सोलन से पेशेंट्स को लेके आते थे। तो मैंने एक दिन उनको कहा कि अरे ठाकुर जी, आप पेशेंट को वैसे ही बता दिया करो कि वहाँ चले जाओ। तो वो आगे से कहते अरे मैं ये सोचता हूँ कि अगर मेरे आने से किसी की प्रॉब्लम हल होती है, कोई ठीक हो जाता है, तो मुझे इससे क्या फ़र्क पड़ता है। एक इंसिडेंट और मैं आपसे शेयर करता हूँ, ये बहुत करीब है मेरे दिल के, कि हम चंडीगढ़ गए और किसी शोरूम से निकल रहे थे तो बाहर एक बैगर थी, वो पैसे मांग रही थी। तो मैंने कहा आपको काम करना चाहिए रेदर देन बैगिंग। तो उसने आगे से कहा जी आप मेरे को सामान दिलवा दो अगर आप कैश नहीं देना चाहते। तो इतनी देर में मेरी वाइफ बाहर आ गई। तो उसने कहा आप दोनों सरहिंद से हो। हमें बड़ी हैरानी हुई। फिर उसने आगे से कहा आप दोनों डॉक्टर हो। हम और हैरान हो गए कि इसको कैसे पता।
तो जब हमने उससे पूछा तो उसने कहा जी ये जो बच्चा मेरे साथ है, उस बैगर के साथ एक बच्चा था, कि इस बच्चे का ऑपरेशन इस डॉक्टर ने किया था। फिर हमने उसको बहुत फोर्स किया, उसने कहा नहीं आपने तो मुझे सब कुछ दे दिया कि उस समय मेरे पास पैसे कम थे, आपने फिर भी इसका इलाज कर दिया। तो मतलब कितना पवित्र ये रिश्ता है कि देखो एक बैगर जिसको कितनी नीड होगी पैसे की, वो आगे से कह रहा है कि नहीं अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, कि आपने तो मेरे बच्चे के लिए सब कुछ किया है। ऐसे ही रिसेंटली एक पेशेंट हमारे पास कनाडा से आया, उसका हमने ऑपरेट किया। जब वो पेशेंट ठीक हो गया तो ठीक होने के बाद वो अपनी शादी का कार्ड देने आया, तो हम उसकी शादी में चले गए। शादी में गए तो जैसे नॉर्मली शादी में रिचुअल्स होते हैं, जब दूल्हा आता है तो उसके साथ दस पंद्रह लोग आते हैं, फिर वो स्टेज पे चला जाता है, फिर कुछ टाइम के बाद दुल्हन आती है, ऐसे जो रिवाज है। तो वो स्टेज पे चला गया और हमने सोचा कि अब तो एक घंटा हम इससे मिल नहीं पाएंगे जब तक उसकी दुल्हन नहीं आ जाएगी, डेफिनेटली स्टेज पे उसके बाद ही लोग जाते हैं। तो हम एक कॉर्नर में बैठे हुए थे जो डीजे की बैक साइड था, जो हार्डली विजिबल था। तो उसने सेहरे के थोड़ा हटा के जब देखा तो देखते ही उसने दूर देख के वो दौड़ता हुआ स्टेज से नीचे आया और आके हमें ज़ोर से हग किया। हमें इतना अच्छा लगा कि साथ वाले टेबल पे कुछ सीनियर सिटीज़न बैठे थे, उन्होंने मुझे पूछा कि ये आपका रिलेटिव है? मैं कहा नहीं, he is more than a relative. तो कितना पवित्र ये रिश्ता है कि अगर हम डेप्थ में सोचें तो इससे ऊपर क्या हो सकता है। एक पेशेंट था, फिस्टुला का treatment हुआ, डिप्रेशन में था, तीन चार बार पहले ऑपरेट हुआ हुआ था, तो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड था। तो उसको लग रहा था कि मैं कभी ठीक नहीं होऊंगा। तो मैंने उसको बिठा के उसको और उसकी वाइफ को काउंसल किया कि अरे हज़ारों पेशेंट ठीक हुए हैं, आप क्यों नहीं होगे, आप भी हो जाओगे। तो काउंसलिंग में उसका माइंडसेट चेंज हो गया। He was economics teacher. उसके बाद वो और उसकी वाइफ thanks करने के लिए आए और ऑलमोस्ट एक डेढ़ महीने बाद उन्होंने मुझे एक पोस्ट डाली जिसमें उसको नेशनल टीचर अवार्ड में अवार्ड मिला। तो उन्होंने मुझे thanks के लिए फ़ोन किया और उसके बाद हिमाचल में किसी चक्की से वो मक्की का आटा लेके आए। अब एक डॉक्टर के लिए इसकी क्या कीमत है, इसको बताने के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है। तो अब 20 साल के कैरियर में ऐसे एक दो नहीं, हज़ारों इंसिडेंट हुए जिसमें मैंने ये देखा कि इससे ज़्यादा पेशेंट डॉक्टर के लिए क्या कर सकता है। सिमिलरली पेशेंट और डॉक्टर की यूनियन, अब हमारे एक लाख से ज़्यादा ट्रीटेड पेशेंट हैं and we always say in our hospital that now we have one lakh plus members in our family. तो इट्स ए बिग फैमिली, ये एक परिवार की तरह है। तो कभी भी इस रिश्ते में किसी को भी डाउट नहीं करना चाहिए और किसी भी रिलेशन में जितना अच्छा ट्रस्ट का लेवल होता है उतना वो रिलेशन स्ट्रांग होता है। That is what I wanted to communicate today. Thank you very much for watching.